नमस्कार, मेरा नाम गौरव चौहान और मैं आयुष मिनिस्ट्री से सर्टिफाइड योगा प्रोटोकॉल इंस्ट्रक्टर और एक योगा थेरेपिस्ट। आज हम बात करेंगे पैरों में जो सूजन आ जाती है उसको लेकर। बहुत ज़रूरी है। और देखिए हमारी जो स्किन है ना, ये हमारी स्किन तीसरी किडनी बोली जाती है। स्किन सब बता देती है और परस्परेट भी करती है, जैसे किडनी का काम है वो सारा करती है। अब प्रॉब्लम क्या हो जाती है, जब हमारी आर्टरीज के पास तो हार्ट है पंप करने के लिए, वेन्स के पास वो नहीं है। वेन्स के पास वॉल्व मिली है, हर वॉल्व में जाके ब्लड रुकता है, फिर आगे जाके तो आगे आगे ऐसे बढ़ता है। अब क्या हो जाता है, समय के साथ जब हम खड़े बहुत रह जाते हैं, एक ही स्थान पर काम करते हैं, चाहे हम डॉक्टर हों चाहे गृहिणी हों, सबका अगर जिनका खड़े होने का काम है, कहीं ना कहीं वो ब्लड का जो सर्कुलेशन है वो ज़्यादा बढ़ने की वजह से लेग्स में ज़्यादा आ जाता है और फिर वो वॉल्व ढीले पड़ जाते हैं और उनमें से फिर लीकेज होने लगती है, जिसकी वजह से इन्फ्लेमेशन वगैरह हो जाती है। इतना कि अगर आप आपको अगर पता है कि पैर में उंगली लगाई और जब आपने छोड़ दी उसके बाद उंगली का निशान बना रह गया अंदर, इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ तो गलत हो रहा है, उसको ठीक करना है, है ना। ब्लड वापस फ्लो नहीं हो पा रहा है। बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, पर बहुत आसानी से हैंडल हो सकती है योग की सहायता से। तो चलिए आज कुछ अभ्यास करेंगे जिससे कि आपका ब्लड का सर्कुलेशन ठीक हो जाए, पूरे सर्कुलेटरी सिस्टम पे काम होगा और आप इस इसके फायदे डेफिनेटली पा पाएंगे, है ना। चलिए शुरू करते हैं आज का सत्र। सबसे पहला अभ्यास होगा, इसमें हम शुरू करेंगे अपने, क्योंकि सबसे पहले फीट जो आपके पैरों की बात हो रही है तो पैरों को चलाना है, है ना। पैरों को चलाने के लिए आराम से आप मान लीजिए बेड पर बैठे हैं या अपने मैट पर बैठे हैं, पैरों को निकाला, स्ट्रेच किया, दंडासन की स्थिति में आए। मान लीजिए आप सीधे नहीं बैठ सकते हैं, दंडासन में नहीं बैठ सकते, शिथिल दंडासन में बैठे, ऊपर की बॉडी की रिलैक्सेशन चलेगी। हमें करना क्या है, पैरों को चलाना है। तो पहले तो सिर्फ पैर की उंगलियां चेहरे की तरफ खींचें और फिर भींचें, खींचें, भींचें, भींचें। पहला अभ्यास। दूसरे अभ्यास में एंकल्स की बारी आ गई। ब्रीद इन करेंगे तो एंकल से चेहरे की तरफ खींचा, फिर ब्रीद आउट। श्वासों के साथ करेंगे तो बेनिफिट बहुत डीप अंदर शरीर में जाएगा। अदरवाइज ऊपर ऊपर अगर मूवमेंट रहेगी तो बड़ा मैकेनिकल हो जाता है, ठीक है। तीसरा, इसी में ही एंकल्स को पेडल योर फीट जिसे बोलते हैं, एक बार में एक पैर को पेडल किया, एक आगे एक पीछे। और अगर इसमें घुटने लॉक रहेंगे तो आप देखोगे कि हिप तक मूवमेंट भी इसमें बढ़िया हो जाती है। तीन हो गए। चौथा, इसी में ही पैरों को they face each other inside out rotation.
और फिर आउटसाइड इन उसी का काउंटर। और लास्ट पैरों में क्लॉकवाइज रोटेशन पांच से दस बार ब्रेथ के साथ, और फिर दूसरी तरफ एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन। बहुत अच्छे। ये ये करने के बाद भी आपके पैरों में जान आ जाएगी, है ना। ये सबसे पहला स्टेप है, आपने पांच तरीके से अपने पैर चला लिए। इसी में इसके बाद अगला अभ्यास, अच्छा अगले में जाने से पहले मान लीजिए आपको सीवियर बहुत प्रॉब्लम इतनी आ गई है कि पैर की चप्पल आपको बड़ी पहननी पड़ रही है, है ना, क्योंकि चप्पल भी नहीं आ पा रही है, तो क्या करेंगे, पिलो लेकर पैर के नीचे लगाकर सोएंगे। तो क्या होगा कि लेग्स आपकी हार्ट की लाइन से ऊपर आ गई। जब पैर आपके ऊपर आ गए तो ब्लड का सर्कुलेशन आप वैसे भी ठीक कर सकते हैं, ये बहुत जल्दी आपको सहायता देगा। अच्छा, अगला अभ्यास हमने एंकल्स चला लिए, अब यहां से थोड़ा सा लेट कर करेंगे। लेटने का तरीका है, जैसे आपको पता है कि साइड से गए, फिर पूरा अपने स्थान पर जगह बना ली। तो पहला अभ्यास होगा, इसको बोलते हैं लेग्स ऑन द वॉल, या तो विपरीत करनी। विपरीत करनी मैं दिखाऊंगा कैसे, और उसको आप फिर वॉल पर भी, मान लीजिए आपका बेड का हेडबोर्ड है जहां पे आप सर रखते हैं और सामने टीवी देखते हैं या जो बात करते हैं ना, स्टेप बाय स्टेप जाएंगे। ब्रीद इन किया, सुपाइन लाइन आप पीछे लेटे हुए हैं, 45 डिग्रीज लेग को उठाया, फिर 90 डिग्री, यहां भी रह सकते हैं, पर अगर इसके बाद पूरा विपरीत करने के लिए लेग्स को उठाया, फिर से और सर के ऊपर ले गए। अब हाथों से स्टैंड बनाते, पोजीशन में आते, एल्बोज के भरोसे अपने लेग्स को लगा दें। अच्छा, इसमें और सर्वांग आसन में क्या फर्क है कि सर्वांग आसन में चिन लॉक लग जाता है, इसमें गर्दन एकदम फ्री है। आप इसमें रहें विपरीत करनी में, ब्लड को फ्लो होने दें, 30 सेकेंड से 1 मिनट तक रुक सकते हैं। और फिर उसके बाद वापस आने के लिए फिर से लेग्स ऊपर, हाथों का स्टैंड बनाया, धीरे धीरे, गर्दन ना उठे, आराम से 90, 45 और फिर 0 डिग्री। अब इसका इजी वर्जन क्या है, लेग्स ऑन द वॉल. अब मान लीजिए आप, ये आपका हेडबोर्ड है या वॉल है, इस पर आपने बस साइड से गए और लेग्स को सेट कर दिया इधर।
इस स्थिति में भी रहेंगे तो ब्लड का फ्लो वापस होने लगा है, वेन्स अपने आप अपना काम कर रही हैं, पैर एकदम हल्के हो जाएंगे। और फिर वापस आने के लिए एक साइड से टर्न होकर इधर जाएं या इधर जाकर फिर आराम से उठ के वापस आ जाएंगे। विपरीत करनी। विपरीत करनी के बाद अगला अभ्यास होगा सेतु बंधासन। ये भी लेटे लेटे हो जाएगा और ये सब लोग कर सकते हैं, चाहे गृहिणी हो, कोई भी उम्र हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कैसे होगा? ब्रिज पोज है सेतु बंधासन। स्थिति सुपाइन, पीठ के बल लेटकर, दोनों घुटनों को मोड़ा, हथेलियां धरती की तरफ और आपके हाथों की उंगलियां हील के नीचे आ जाएं तो बहुत अच्छा, नहीं तो अगर दूर है, मान लीजिए हम इतना दूर हैं तो भी ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब यहां से ब्रीद इन करते हुए आप अपने हिप्स को और चेस्ट को उठाएंगे। आपके घुटने आपके पंजों को क्रॉस ना करें, इस बात का ध्यान रखना है। और फिर ब्रीद आउट करते वापस, ब्रीद इन करते ऊपर, ब्रीद आउट करते वापस। और जो भी थोड़े से एडवांस लेवल भी हैं मान लीजिए, और जो अपने एंकल्स को पकड़कर इसे कर पाए, पूरी तरह से पकड़ा, ब्रीद इन होगा, हिप्स अप, उसके बाद आराम से पैरों को निकाला, विश्राम करें। हर आसन के बाद, हर प्रैक्टिस के बाद विश्राम होगा, जितनी देर आपने अभ्यास किया उतनी देर का ही। और फिर किसी भी साइड से टर्न होकर आराम से आप वापस आ सकते हैं। सेतु बंधासन। सेतुबंध के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, पर ये वन ऑफ द बेनिफिट्स है, आपके पैरों की उंगलियों को ताकत देगा, आपकी लेग्स को ताकत देगा, थाइस को, जहां भी ब्लड का सर्कुलेशन नहीं चल पा रहा है उस पर काम करेगा। आगे कुछ अभ्यास हैं जिनके लिए हमें खड़ा होना पड़ेगा या अलग तरीके से करेंगे, ठीक है, चलते हैं आगे। खड़े होकर किए जाने वाले अभ्यासों में कैसे पैरों को ताकत देने के लिए उत्कट आसन का अभ्यास होगा। उत्कट कैसे होगा? चेयर पोज जिसे बोलते हैं, है ना। चेयर पोज में दोनों पैरों में हिप्स जितना गैप रहेगा, साइड से दिखाऊंगा। हाथ करीब 60 डिग्री तक ऊपर रखें, ये हो गया हमारा इतने तक, है ना। कान के पास biceps ears touching close to each other. As you breathe in, breathe out करते अपने हिप्स को बाहर ऐसे निकालें जैसे चेयर पर ही बैठने वाले हैं। आपके घुटने पंजों को क्रॉस ना करें।
फिर वापस ब्रीद इन करते वापस। इसमें ब्रेथ को भी अलग कर सकते हैं, ब्रीद इन करके और होल्ड करें, breathe in, hold the breath, breathe out, ठीक है, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, उत्कट आसन। और मान लीजिए हम ये पोजीशन नहीं कर पाते हैं, हम थोड़ी उम्र मान लीजिए हमारी ज़्यादा है, चेयर रख लें पीछे, चेयर पर बैठे बिना हाथ लगाए, ऐसे बैठते टाइम हाथ नहीं लगाना है, बस चेयर रखी, चेयर पर आप बैठ गए और फिर चेयर से आप खड़े हो गए, ये भी कर सकते हैं, है ना। अगर आपकी उम्र ज़्यादा है, मान लीजिए अस्सी है, सत्तर है, साठ है, डजेंट मैटर, बट अगर आपको लगता है कि आप चेयर पोज नहीं कर पा रहे हैं, ऐसे भी कर सकते हैं। चलिए अगला अभ्यास होगा, इसको बोलते हैं पर्वत आसन, है ना, अधोमुख श्वान आसन भी बोल सकते हैं, जिसमें कि हेड बाहर रहता है, पर हम इसे पर्वत आसन के समान करेंगे। तो पर्वत आसन में जाने के लिए आप अपनी पोजीशन में मैट के एज पे आए, कैट काउ पोजीशन हो गई हमारी मर्जरी आसन की, हाथों को मेजर करके गए, पंजों को, टोस को टक इन किया और यहाँ से अपनी हील्स को प्रेस किया पीछे की तरफ। ये अधोमुख श्वान आसन हो गया जिसमें आपका सर निकला है, सामने की तरफ आप देख रहे हैं। और इसी को अगर पर्वत बना दें तो ब्रीद इन और ब्रीद आउट करते अपनी नेवल की तरफ ध्यान लगाएं। हील पूरे लगे हुए हैं। अच्छा, स्पाइन में से कई बार ऐसे कुब आ जाता है, उसको पुश करें, कुब को खत्म करने की कोशिश। अगर आपकी हील नहीं लग पा रही है आज, अभी मान लीजिए आप ऐसे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारी ऐसे में पैरों की हील्स को चला लें और आप देखेंगे इससे भी ब्लड का सर्कुलेशन, वेन्स आपकी एकदम बढ़िया तरीके से काम करेगी। वापस आने के लिए घुटनों को रखा, पैरों में गैप और शशक आसन में विश्राम करें। ये भी आपके पैरों को बढ़िया तरीके से काम पे लगाएगा और आपकी लेग्स में जितनी भी तकलीफ है उसको दूर करेगा। अंतिम अभ्यास मलासन। अभी क्या हुआ है, जब से ये इंग्लिश टॉयलेट हमारे देश में इतनी ज़्यादा प्रचलन, इतना ज़्यादा बढ़िया तरीके से फैल गए हैं कि अब हम ढूंढने पर भी इंडियन टॉयलेट्स नहीं मिलते हैं, है ना। पर कोशिश करें कि अगर ना जा सके, टॉयलेट ना जा पा रहे हैं, तो कम से कम मलासन का अभ्यास करें। पैरों में हिप्स जितना गैप, ब्रीद इन और ब्रीद आउट करते हुए आराम से हील्स को लगाकर अपने स्थान पर बैठ जाएंगे। मान लीजिए घुटनों में तकलीफ लगे, फिर खड़े हो गए, घुटनों को चेक किया, फिर से वापस आ गए।
थोड़ी देर इसमें बैठें और अगर इसी में आप अच्छी से मान लीजिए पंजों को बाहर निकालकर और थोड़ा गैप बढ़ाकर अच्छी से बैठ पाएं, हिप्स जितना नीचे गए उतना बढ़िया। अपने कोहनियों से घुटनों को पीछे पुश किया, कमर जितनी भी अगर आपकी राउंड हो रही है उसको स्ट्रेट करने की कोशिश रहेगी। इसमें रिलैक्स करें, इसी में रहें थोड़ी देर, कम से कम एक से दो मिनट का इसका अभ्यास करें और आप फिगर आउट कर पाएंगे कि जैसे जैसे लेफ्ट राइट भी मूव कर सकते हैं, जैसे जैसे आप इन सभी अभ्यासों को करने लगेंगे आपका शरीर वैसे ही सुडौल हो जाएगा और पैरों में जो तकलीफ है वो पूरी तरह से जाती रहेगी, चली जाएगी। अब मान लीजिए आप मल आसन नहीं बैठ पाते हैं, दीवार का सहारा लें, कोई प्रॉब्लम नहीं, पीछे दीवार है, दीवार पर लगाकर भी, दीवार पर कमर टिकाकर भी आप बैठ सकते हैं, मलासन का अभ्यास करें, बहुत ही ज़रूरी है। मान लीजिए मैट पर, अच्छा एक तरीका और बताता हूँ, वैसे आपकी हील उठ, उठ रही है तो मैट को पकड़ के फोल्ड कर लें, तीन चार फोल्ड करें, एक छोटी सी ब्रिक जैसी बन जाएगी और फिर आप उस पर अपनी हील लगाकर उस पर भी बैठ सकते हैं। ये भी एक तरीका है। आदत डालें इसकी, दो से चार महीने लगेंगे आपको, पर आप एक बार मलासन में बैठने की आदत पड़ गई तो बढ़िया, फिर एक मिनट, दो मिनट और दस मिनट तक का इसका अभ्यास करेंगे और you will see lot will change in your life, है ना। चलिए, ये कुछ अभ्यास थे जिनसे मुझे लगा कि आपको आ, बहुत ही नॉर्मल दिखने वाली प्रॉब्लम है, पर इतनी आसानी है नहीं, ये आपकी हार्ट तक के लिए तकलीफदायक हो सकता है, है ना। तो इसको ऐसा ना सोचे कि ये तो थोड़ी बहुत है, सबको होता है, नहीं, सबको नहीं होता है, और आपको हुआ है तो आप उसको ठीक कर सकते हैं, है ना। चलिए, अगली बार मिलते हैं किसी और तकलीफ को कोशिश करेंगे सॉल्व करने की। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। हरिओम तत्सत।